वह हमारी कमाई है, असली कमाई वही है हमाई, और कुछ कमाई नहीं है, ठीक है, तो दिपी आप मैं देखिए सुल्सार में कोई संक्ट होई किवादा हो, कोई वीपत्य हो, इस चीज हम आपको आज बता रहे हैं, में सब्जेक्ट होई था, दिल में धबनाहाद हो, विचैने इत्ता हो, अपकासा हो, उसके दूर करने के तीन उपाय के, पहला उपाय माँ अगर्वत्ती जलाली जी, हाथ हुरदे पर रख लिए नाम से सांस लेकिए उससे बाहर निकाली, तीन मिनट से चार मिनट, ठीक है, उससे नहीं आराम होता है, सांस पर ध्यान करिए, उससे भी नहीं आराम होता है तो आप भजन जाना शुरू कर गए आँख खोल करके आँख बंद करके लिए भजन जाना शुरू करे तीन चीज आपको बता रहे हैं तीनों को अजमाईएगा और यदि प्रार्थना आपने सुवह साम भिर्दे और मन से किया तो मैं गारंटी बोलता हूँ कि जो संकट रहेगा धीरे-धीरे धीरे-धीरे बस आपको चिंता मुप्त होना होगा चिंता से दूर होना होगा और ज़िदि ध्यान में नव मन लगे तो घब्राना नहीं खेक है भजन कर लेना भजन में नव मन लगे घब्राना नहीं ध्यान कर लेना ध्यान में मन मन लगे भजन में भी मन मन लगे तो भी घब्राना मत माह अगर्वत्ती जला करके सद्गुरु की विशह में सोचना सद्गुरु से नहीं नाराज हो गए हो तो अपने जीवन में जो सुख आया है उसके विशे में सोचना है यह चारों ब्रवनाष्ट्रे आपको दे रहे हैं यहां से जाने के बाद उसका प्योग कहने है अच्छा है इसमता यह इवांदारे से कोई इसमें ऐसा है जिसको नो दिन से हो और उसको कुछ सुख या सांती नो मिले है कोई हैसा है जिसको नो मिली हो आप उठाएगा जिसको नो मिले है और इस सब को मिले आपको नहीं मिला है तो काम खा रहे हैं ने से करिए न वहीं उठाएवे जिसको नहीं मिला सब को मिला है इसमें आप सब लोग का स्वागा करें तो दुखाये भीगा तो आपको पता नहीं लगेगा तो चलागा ठीक है और थोड़ा सा भी आराम जिदी है तो ही धीरी धीरे आगे जाकर की और आराम जिदी है ठीक चलिए आप से हम पूछना चाहते हैं एक बात पैर बैठे बैठे दर्द हो गया दर्द कर रहा है तो दर्द भी कर रहा हो तो हम खड़ा कराएं नहीं तो इह पर ध्यान करा दें खड़ा करना जरूरी है तो देख काएं रहे है